मैं शरलीन चोपडा विछले 15 सालों से पॉन्ड वीडियो कर रही है जहां वक्ता तांग अडाती भी हूं और वक्ता आने पर टांग तोड़ती भी हूं एक वो लड़कियों और एक ही है लड़कियों की चिंता थी तो आप इतनी न्यूड एकदम मजा ले कि तुम्हारे शरी बन सकती हो आपने मैंनत क्यों नहीं की सिरियलों में फिल्मों में बिग शो बिग बश्यों में आपको मौका मेला था आपने तो वहां पे कोई धंडे गाड़े नहीं आपको इतना मौका दिया गया फिल्मों में आपने तो कुछ किया नहीं आपने पॉन वीडियो बनाई राखुडे का duy अंश्टम पाटी कर अًभार वी बोले चला नहीं था पहले आप रस्ट्रे आंप पाटी में थे जबी यह उन्हों ने बोला और क्या बोला पहले आप पाटी में थे इलेक्शन के रेब्बे आपका पर्टी चली ज़िए मिर्ची हाँ और क्या पता हूँ जो बोलना चालें आपको कुछ मैटर नहीं पता है क्यों नहीं पता है देश की पूरी जन्ता को मेडर पता है देखें मैं माबा एक वो लड़कियो रेकिये अच्छ में खड़ा गाल शरलें चोपडा पहले मैं आपको बता दूंग शड़नली कई-कई से मेनका से सड़न थी और कामा सुत्र करकर के सड़नली आप बहुती सती सावित्री बन गई है और मेरे बारे में जज्जमेंट कर रही है तो मैं भी सीता गीता मीता मीरा नहीं हूँ मैं राकी सावन्त हूँ तुमने कहा और उन्हें नहीं भी कहा न टांग अड़ाती है बीच में तो बहन मैं टांग ने अड़ाती हूँ जहां वक्ता तांग अड़ाती भी हूँ और वक्ता आने पर टांग तोड़ती भी हूँ तो सुनलो बहन आप जो है शरलीन छोपडा विचले 15 सालों से पॉन वीडियो कर रही है इमाराइट देश की जनता क्या आप यूट्यूब में जाके शरलीन छोपडा नीड वीडियो आप टाइप करेंगे कृपया करके टाइप कीजिए फिर दुसरों पर टिपपड़े कीजिए है ना और आज सडली इतने सालों के बाद आप यह करें कि राकिसामद आपको कुछ पता नहीं है तो बेहन अगर आपको देश की लड़कियों की चिंता थी तो आप इतनी न्यूड एकदम मजाल है कि तुम्हारे शरलीन पर एक कपड़ा भी दिख जो है हाँ जी वीडियो देखिए अगर आपको देश की लड़कियों की देश की देश की जनता की चिंता थी मेरी बेहन शरलीन चोपड़ा तो आप ऐसे कदम नहीं उठाती हिंदुस्तान में पॉन या फुल निउड होना बेहन है मोधी जी ने सब कुछ बेहन करके रखा हुआ है तो आप ही क्या कर रही थी यूट्यूब में हाँ बेहन एक औरत रेती सिमेंट उठा के बिल्डिंग बना के मैनत करके रोटी खाती है एक लड़की डांस करके मैनत करके रोटी खाती है बंद कर और एक हर इंसान हर इंदुस्तान की वो जो लड़किया है ना मैनत करके रोटी खाती है आप समझ गई मैडम इधर में चड़िए तो मैं आपको एक बात बताना चाहती हूं, जो आके कृपएया करके आप यह अच्छी डांसर बन सकती हो, आप यह अच्छी अक्टरस बन सकती हो, आपने मैनत कियू नहीं कि सीरियलों में, फिल्मों में, बिग जो, बिग बर्स शो में आपको मुखा मिल आपने पॉन्ट वीडियो बनाई क्यों आज मैं बैंक ओनर हूं मेरे बैंक में कोई भी अकाउंट खुलवा सकता है चोरी का माल भी रखता है इमार इंतारी का माल भी रखता है अगर आप लोग या कुछ अन्य लोग अपने वस्तरे ही नहीं उतारते या ऐसे लोगों को सपो कोट नहीं कर रही हूं मैं राज कुंद्रा जी को डिफेंड नहीं कर रही हूं यहां पर मैं सच्चाई में बात कर रही हूं इमांदारी से काम करो इमांदारी की रोटी मिठी होती है और बात रही मेरे मिर्ची पाटी की तो वह पाटी मेरी नहीं थी मिर्ची पाटी किसे और कि थी, तुमने तो सिर्फ शरीर के कपड़े उतारे, मैंने सड़क बनाई है, रोड बनाया है, BMC कमिशनर को बाहर लाके, सड़के बनाई है, गटर बंद करवाई है, गरीब जनता के लिए काम किया है, और तुम सड़ली मुझे ये किती, मेरा राजनीती में कोई काम नही बना, भाई मुझे तो राजनीती करनी भी नहीं थी, मुझे तुम मेरे एरिया वालों ने कहा था कि एलेक्शन लड़ो, फिर भी साथ दिन में धाये जार वोट आये बहन, अब मुझे पता है कि अभी तुम बहुत सीधी साधी बन कर, मेरी दुआई तुम सीधी साधी वस् बड़ी पाटियों में जाओ, आजा अगर तुम वो अपना जो प्रिवियस पेशा छोड़के, अगर आज अच्छे इंसान बनने चाती हो, तो हम सब आपके साथ हैं, अब अच्छे काम करो, मुझे मत बलो कि मैं टांगडा थी, हर इंसान को लोग तंत्र में बोलने का अध कर साड़ी कमीज पैंकर कोई पार्टी जोइन करना चाहती हो, अच्छी बात है आप करो, राजनीती करो, क्यों नहीं हर इंसान को अधिकार है, है ना, तो और मेरी मिर्ची के पार्टी तो मुझे थोड़े एड्यूकेशन बढ़ाओ, तुमारा एड्यूकेशन इंग्लिश आप पार्टी से, इंसान कौलिफाइड नहीं हो जाता, आप जाके चुना, आयोग में जाओ, और कितने दिन पहले आपको मिर्ची का सिंबल मिलता हे, साथ दिन पहले, जब नई पार्टी होती है, तो साथ दिन पहले आपको नई पार्टी में राकी सान, बॉल्यूड अक् कमाए वो भी ठाई हजार औरिजिनल समझी नहीं पार्टी में तुम जाओ खुद की पार्टी बनाओ देश बर में चुनाओ लड़ो और मेरे जितनी वोटतों लेकर आओ नोट खर्च की बगैर समझ रहे हो तो मैं हमेशा सच्चाई का साथ देती हूँ मैं ये नहीं कह रहूँ कि राज कुंदरा जी ने कोई गुनाई नहीं किया होगा उनके लिए जज बैठे हैं पुलीस बैठी हैं वो अपना कामकारी कर रही है तुम जो दिन जनता को भड़का रही हो अच्छ अच्छ घर में लोगों को पता है कि ब्लाक मेलिंग क्या होती है कोई तमंचा रख के तुमारे घर से तुमको उठा के नहीं लेकर गया था या दूसरों को कि चल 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 जल्दी चल जल्दी चल जल्दी चल आके न्यूड वीडियो करो हमारे साथ तमंचा रख के कोई नहीं किया था इंसान अपनी मर्जी से सब कुछ करता है त तब तुम भारतिय नारी क्यों नहीं बनी तब तुमने क्यों नहीं सुचारे भगवान अगर मेरी देश के लड़के लड़कियां मेरे ऐसे पॉन वीडियो देखेंगे तो उन पर क्या असर होगा बच्चों बच्चों पर हिंदुस्तान के जनता पर लक्षमेंड रेखा हर यूग में लक्षमेंड जी, राजी आपको यद हैं लक्षमेंड रेखा हिंगी क्यों पार जश दोराई गई है मातासित्प को भी कहा था रामजी ने जब वो गए थे शिकार करने के ये लक्समेंड्रेका पार मत करना लेकिन उनको इक हीरन दिग गिया जो रावन भीरन का रूपधारन करके आयाए था तो उन्होंने मतासिता ने वो क्या-किते? लक्षमेंड रेखा पार करी और रावन जी ने उनका अभरन के है वैसे ही तुमने, मेरी बहन, लक्षमेंड रेखा, आपने इंदोस्तानी लड़कियों के क्यों पार करी? अगर आपको पार न करती और अभी आपको इतना प्रचार करने का इतना जरुत नहीं पड़ती है हम भी लड़किया हैं, हम ग्लामरीस कबड़े पैंती हैं लेकिन नुडिधी नहीं करती हैं हम फैशन के साथ चलती हैं लेकिन नुडिधी कभी नहीं करती हैं Because I love my country, I love my people, I respect my all Indian girls and my India. Jai Hind!